क्या आपने कभी सोचा है कि जंगल के दो मास सकती साली आपस में लड़ते हैं तो क्या होता है अगर आपने कभी जंगल के दो सूपर पाउड जानवरों के लड़ाई नहीं देखी तो आज आप देख लीजिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन के बटन को प्रे करते हैं कि जब दो हाती आपस में लड़ते हैं तो यह सा लगता है जिससे आज माबारत होने वाला है अधिकान से भी देखा जाता है कि दो जानवरों के लड़ाई के बीच में तीसरा जानवर आ जाता है लेकिन जब दो हाती आपस में लड़ते हैं तो कोई तीसरा जानवर नहीं आता क्योंकि तीसरा जानवर जानता है कि बीच में आने पर अपनी मोथ पकी है वेशे हाती जंगल का सबसे संथ जानवर माना जाता है और सबसे संथ जानवर भी है लेकिन करते हैं कि जो जितना संथ जानवर होता है वो उतनाई खत्रनाक होता है हाती को जब पुस्सा आता है तो जंगल के बड़े बड़े जानवर भी इनके सामने धाड़ मार के बाग जाते है चाहिए जंगल के राजा सेरी क्यों न हो आप वीडियो में देख सकते हैं दो हाती की लडाई ऐसी लग रही है मानो जिसे दो यम्राज आपस में बिढ रहे हो क्या आपने कभी सोचा है की हाती आपस में लड़ते क्यों है हाती कभी भी अपने इलाके को लेकर नहीं लड़ते अधिकांस यही देखा गया है की हाती गुट में रहना ही पसंद करते हैं यानि की हाती गेंग बना कर रहते हैं और कभी भी अपनी इलाके को लेकर एक दूसरे पर हमला नहीं करते इनका दिकान समला जबी होता है एक हाती अपने दूसरे हाती के बच्चों पर हमला करे या पिर ये मादा हाती को लेकर आपस में लड़ते हैं एक हाती का दूसरे हाती पर हमला होना यानि साथ साथ मोत को दावत देना होता है दो हाती आपस में जब लड़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे मानो यमराज एक दूसरे की जान लेने पर उतार हो गए हो अपरिका की जंगल में पाये जाने वाला हाती सबसे खोकार और ताकत पर माना जाता है जब इन दो हातियों का सामना होता है तो लड़ाई बहुती देखने को अजीब लगती है इनका सामना मोत को दावत देना होता है कहते हैं कि हाती किसी भी जानवर से डरता नहीं है आप वीडियों में देख सकते हैं एक हाती जैसे पानी पिने के लिए आता है तो शेर वहीं बेटाता लेकिन ये हाती इस शेर को देखकर गबराता नहीं है शेर वे से तो किसी भी जानवर का सिकार कर लेता है लेकिन इसाथ एको देखकर तो शेर भी बहुत चक्का रह गया शेर भी सोचने लगा कि हमला किया तो समझो मेरे भी मोत पकी है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्राइब जरूर करें